नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त एमडी अख्तर और फिर से स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल KGN MRIDA SANJIVANI में। साथियों, आज आप लोगों के बीच में एक ऐसी खेती लाए हैं जिसमें आप जितना चाहो उतना पैसा कमा सकते हो। ये खेती कोई और नहीं, केले की खेती है। कई किसान इस खेती में बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा रहे हैं। अगर आप भी चाहते हैं अच्छा प्रॉफिट कमाना तो उससे पहले केले की पूरी जानकारी का होना बहुत ज़रूरी है और इस खेती में मेहनत का भी होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन प्रॉफिट बहुत अच्छा होता है। तो दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे केले की खेती में खाद व उर्वरक के बारे में। अगर आप लोग इस टॉपिक पर ध्यान रख लिए तो काफ़ी अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी भी ज़रूर दबा लें। सबसे पहले जब आप खेत की तैयारी करते हैं उसमें भी खाद व उर्वरक की ज़रूरत होती है। उस समय आपको गेहूं की फसल कटने के बाद हरी खाद यानी सनई व ढैंचा का प्रयोग करें और उसके बाद उसे खेत में जुताई करवा दें। इसके बाद खेत में पानी डालकर उसमें कंपोस्ट खाद का प्रयोग करें और वेस्ट डिकम्पोजल का घोल जरूर दें, क्योंकि वेस्ट डिकम्पोजल की घोल से आपकी ज़मीन काफ़ी उपजाऊ हो जाती है और केले की खेती के लिए काफ़ी बेहतर होता है। इसके बाद जब गड्ढा खोद लें तो उसमें वर्मी कंपोस्ट डालना चाहिए और उसके साथ ट्राइकोडर्मा का प्रयोग जरूर करें, क्योंकि ट्राइकोडर्मा के प्रयोग से फंगस से सुरक्षा मिलती है। इसके बाद आपके पौधे की रोपाई जब हो जाती है उसके एक सप्ताह बाद यूरिया 10 से 20 ग्राम पर पौधा डालना चाहिए और यूरिया पौधे की जड़ से 6 से 7 इंच दूर ही डालें, क्योंकि जड़ में डालने से पौधा जल जाएगा। इसके बाद हर 20 दिन के अंतराल पर एन पी के 10 26 26 उसका प्रयोग करें। धीरे धीरे जब पौधा बढ़ने लगे तो आप अपनी खाद के डोज को भी बढ़ाते चलें। दोस्तों, सर्दियों में पौधा सुसुप्ता अवस्था में होता है, जिसके वजह से खाद की ज़रूरत नहीं पड़ती। जब ठंडी समाप्त हो जाए यानी 15 फरवरी के बाद हर 20 दिन पर एन पी के यूरिया और पोटास मिला देना चाहिए। इसके साथ ही साथ दोस्तों, एक बार जिंक का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। यह प्रक्रिया आपको फल आने तक जरूर करना है।
और इसमें सिंचाई हर पंद्रह दिन के बाद करते रहना है, क्योंकि खेत में नमी का रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नमी रहेगी तभी पौधे का ग्रोथ बेहतर होगा और उत्पादन भी अच्छा होगा। इसके साथ ही दोस्तों, वेस्ट डिकम्पोजर का घोल पानी के साथ अवश्य करें, क्योंकि वेस्ट डिकम्पोजर के घोल से आपकी ज़मीन उपजाऊ होगी और आपने जो कंपोस्ट और हरी खाद डाला है वेस्ट डिकम्पोजर की वजह से उसमें भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा और पौधे का फल काफ़ी वजन होगा। साथियों, इसके साथ ही वेस्ट डिकम्पोजर का घोल 50 परसेंट पानी में मिलाकर हर 15 दिन के अंतराल पर पौधे पर छिड़काव जरूर करें। इसके प्रयोग से पौधे का ग्रोथ बहुत अच्छा होगा और इसके लगातार प्रयोग से रासायनिक खाद से छुटकारा मिल जाएगा और उत्पादन भी बहुत अच्छा होगा। तो साथियों, वीडियो कैसा लगा कमेंट में अपने सुझाव जरूर दें और अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए यह जरूर बताएं। धन्यवाद।